गुड इवनिंग सभी लोगों को, सभी लोगों का वेलकम है रुक्मणी यूट्यूब चैनल पर। और सब लोग अभी आप लोग SSC GD का न्यू पैटर्न वाला सेट पढ़ रहे हैं, जिसमें कि टोटल 30 सेट पढ़ना है। तो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं सेट नंबर कितना, सत्रह। सोलह हुआ था, सत्रह को हम लोग देखेंगे। तो सब लोग रेडी हो जाइए एकदम फटाफट। बीस क्वेश्चन फटाफट हम लोग को समझते हुए पढ़ना है, बीस मिनट है कि नहीं? हाँ बिल्कुल, चलिए आ जाइए। कहता बारह प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष के लिए इतना रुपया के साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर। वैसे तो बारह का स्क्वायर यानी एक दशमलव चार चार होगा, लेकिन आप डायरेक्ट भी निकाल दीजिए बारह प्रतिशत, बारह प्रतिशत बारह पंचे साठ यानी छः सौ हो गया। फिर निकाल दीजिए बारह परसेंट, बारह छः के बहत्तर उत्तर हो गया। दो वर्ष का अंतर में क्या करना है, दो बार निकाल दीजिए, काम खत्म। या तो बारह का स्क्वायर एक दशमलव चार चार प्रतिशत निकाल दीजिए तो भी आपका बन जाएगा आसानी से। ओके, चलिए अगला सवाल। रमेश एक वस्तु को बारह रुपया में खरीद कर चौदह रुपया में बेच देता। अब बताइए तो लाभ हुआ दो का, आसान ना है, दो बटे बारह गुना एक सौ कर देंगे बस, दो से छः यानी पचास बटे तीन यानी सोलह पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत का लाभ हुआ। सोलह पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत का लाभ होगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, डी है कि ना। चलिए फटाफट बनाते चलना है, और जो भारी रहेगा उसको थोड़ा सा आराम से समझना है, कोई दिक्कत नहीं। एक लड़के किसी धनराशि का तीन बटे आठ मान ज्ञात करने के लिए कहा गया, लेकिन उसने तीन बटे आठ से गुना करने के स्थान पर उसने तीन बटे आठ से भाग दे दिया और इस प्रकार उत्तर आया वह सही उत्तर से पचपन अधिक था। तीन बटे आठ से गुना तीन बटे आठ से भागा, इतना ही ना मामला है। देखिए तीन बटे आठ से गुना और तीन बटे आठ से भागा का मतलब क्या हुआ, आठ बटे तीन, तीन बटे आठ, आठ बटे तीन, ऐसा मामला रहेगा। कुछ नहीं करना है, हर का एलसीएम ले लेना, हर का एलसीएम। तो एक बार तीन बटे आठ आएगा गुना में, अब भागा दीजिएगा तो आठ बटे तीन आ जाएगा। कुछ नहीं करना, हर का एलसीएम ले लीजिए, टोटल संख्या मान लीजिए संख्या कितना है चौबीस। अब देखिए इसका निकालना था इसको तीन बटे आठ, मतलब तो आठ दिया चौबीस नौ आता, लेकिन ये निकाल दिया आठ बटे तीन, तो कितना आ गया चौंसठ आ गया, है कि नहीं। तो ये कितना अधिक आया, तो ये आ गया कितना अधिक, हाँ ये तो पचपन आ गया अधिक, पचपन अधिक। अब पचपन का वैल्यू पचपन दिया हुआ है। अब देखिए पचपन का वैल्यू पचपन ही दिया हुआ है, तो कहता सही उत्तर ज्ञात कीजिए। सही उत्तर क्या था, तीन बटे आठ से गुना करना। तो तीन बटे आठ से गुना करने पर कितना आएगा नौ, और नौ का वैल्यू कितना होगा नौ ही होगा, क्योंकि पचपन का वैल्यू पचपन तो नौ का वैल्यू नौ, नौ रुपया में टिक लगा दीजिए। ऑप्शन नंबर ए आपका उत्तर हो गया। चलिए आगे, कहता है एक घनाभ का टुकड़ा जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई इतना सेंटीमीटर, इसमें से एक बड़े से बड़े गोला काट कर निकाला जाता है तो उस गोले का आयतन क्या होगा? ठीक है, बड़ा से बड़ा जो गोला अगर काटा जाएगा घनाकार बारह, जिसकी लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई दिया हुआ है, किसी भी मान लीजिए इसी टाइप का घनाभ है, ये घनाभ है लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, इससे बड़ा से बड़ा अगर आप काटिएगा, बड़ा से बड़ा अगर आप काटिएगा तो क्या कर सकते हैं, इसमें लंबाई है आपका बारह, चौड़ाई है आठ, ऊंचाई है इतना, बड़ा से बड़ा गोला काट कर निकाला जाता है तो उस गोले का आयतन ज्ञात करें। अब बड़ा से बड़ा जो आप गोला निकालिएगा तो लंबाई तो आपका है बारह न, तो ये तो पूरा यहाँ से यहाँ तक टच नहीं कर पाएगा, तो गोला जो बनेगा तो ये तो हम थोड़ा सा ये थोड़ा बढ़ा देते हैं, ये थोड़ा बढ़ा देते हैं, ऐसे करके है, ये नहीं समझना जो टू डी आकृति है, मामला ऐसे है। इसमें से जो बड़ा से बड़ा गोला काटिएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर टच करेगा, इसको टच करेगा, इसको टच करेगा, इसको तो टच करना मुश्किल है क्या, तब ना गोलाकार बनेगा पूरा। तो ये अगर टच करेगा तो यहाँ से यहाँ तक इसका क्या हो जाएगा, ऊंचाई, और ये क्या हो जाएगा, चौड़ाई। तो ये भी जो है आपका, ये भी जो है आपका ज़्यादा से ज़्यादा क्या ले सकते हैं, ऊंचाई चार ही है, ऊंचाई चार ही है, और दोनों सभी साइड समान रहना है। सभी साइड अगर समान रहना है तो कुछ नहीं कर सकते हैं, इसका जो है आपका व्यास चार ले सकते हैं। ये व्यास जो है पूरा, मान लीजिए यहाँ से अगर लीजिएगा आप, ये जो लीजिएगा आप, ज़्यादा से ज़्यादा आप व्यास क्या ले सकते हैं, चार, चार व्यास ले सकते हैं, चार व्यास ले सकते हैं, चार, मतलब त्रिज्या दो दो आप ले सकते हैं, इससे ज़्यादा आप ले ही नहीं सकते हैं। क्यों आप कहिएगा जो नियम ये कहता है जिसका एच सी एफ निकालिए, एच सी एफ कितना होगा, चार। तो चार से ज़्यादा आप लीजिएगा तो गोला बनबे नहीं करेगा, इसमें से बड़े से बड़े गोला काटना है। तो गोला का त्रिज्या कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। और गोला का त्रिज्या दो हो गया तो गोला का आयतन, तो यानी आर बराबर दो हो गया, तो आयतन वॉल्यूम बराबर क्या होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, यानी दो का क्यूब, यानी आठ चौके बत्तीस बटे तीन पाई, बत्तीस बटे तीन पाई ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, बत्तीस बटे तीन पाई, क्योंकि गोला काटिएगा तो सभी साइड समान न रहेगा, तो सबसे छोटी भुजा से बड़ा आप काम कर ही नहीं सकते हैं, है कि नहीं। एच सी एफ नहीं भी लेते ना, एच सी एफ नहीं भी लेते, उस छोड़ दीजिए, जो सबसे छोटी भुजा रहेगा ना उससे ज़्यादा बड़ा उसका व्यास आप नहीं ले सकते हैं, तब तो इधर उधर चल जाएगा। आठ लीजिएगा तो इधर जुम्बे नहीं करेगा, तो सबसे छोटी भुजा जो रहेगा उसको आप व्यास लीजिए तो काम हो सकता है।
अगला आइए, किसी त्रिभुज की भुजाएं चार पाँच सात है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल चार पाँच सात, कोई ट्रिपलेट नहीं, आ कोई ट्रिपलेट नहीं है तो एरिया बराबर कौन सा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, ये वाला hero formula, S minus A S minus B S minus C. S क्या होता है, A plus B plus C बटे चार प्लस पाँच, चार प्लस पाँच प्लस सात बटे दो, सात पाँच बारह चार सोलह बटे दो यानी आठ, तो ये कितना आ जाएगा आठ, आठ में से चार गया चार, आठ में से पाँच गया तीन, आठ में से सात गया एक। तो ये देखिए आठ चौके बत्तीस, आठ दूना सोलह, तो चार तो बाहर आ गया, दो बच गया तो छः अंदर रह जाएगा, चार रूट छः, चार रूट छः जो है इसका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा, है ना। चलिए अगला सवाल, कहता है यदि जगदीश चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो अपने कार्यालय दस मिनट देरी से पहुंचता है, यदि वह पाँच से चलता है तो पाँच मिनट पूर्व पहुंचता है, तो कार्यालय से दूरी। जब कभी भी दो चाल रहे, एक और दो चाल रहे और इसके बीच का अंतर का समय दे दे टी, दो चाल, ये समय, समय का अंतर <clears throat> ध्यान दीजिएगा, जब कभी भी ऐसा रहेगा, नियम रेशियो वाला भी है, लेकिन आप डायरेक्ट तब याद रखिएगा डिस्टेंस कैसे निकालते हैं। तो डिस्टेंस निकालते हैं, आपको निकालना है टी एक्स वाई बटे दोनों चाल का अंतर एक्स माइनस वाई, ठीक है। जब कभी भी समय दो चाल दे दे उसके बीच का अंतर दे दे, तो यहां देखिए दिमाग वही दिया है, यहां दो चाल हैं, टी देखिए कैसे करिएगा, दस मिनट देरी और यहाँ क्या है पाँच मिनट पूर्व, पाँच मिनट पूर्व, पाँच मिनट पूर्व, तो देर अब पूर्व यानी पाँच मिनट आ गया, अब दस मिनट आ गया, पाँच मिनट पीछे, तो ये दोनों क्या होगा, आगे पीछे वाला मामला रहेगा तो ये जुट जाएगा। तो पंद्रह मिनट हो गया, घंटा में बदलने के लिए साठ, पहला चाल चार, दूसरा चाल पाँच, दोनों का अंतर एक, पंद्रह चौके साठ, चार चार खत्म, यानी दूरी कितना हो गया, पाँच किलोमीटर का दूरी है, उत्तर हो गया, पाँच किलोमीटर का दूरी है, उत्तर हो गया। ये चीज को बढ़िया से ध्यान रखना है ऐसे सवाल में। बढ़ा जाए आगे। एक रेलगाड़ी में एक व्यक्ति बैठा हुआ देखता है कि एक गाड़ी 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 60 सेकंड में प्रति घंटा की चाल से चलते हुए 18 सेकंड में पार कर जाती है, तो गाड़ी की लंबाई क्या होगी। तो देखिए ना गाड़ी कितना लंबाई तय किया, दूरी बराबर चाल गुना समय, चाल है 60, पाँच बटा अठारह से गुना कर देते हैं मीटर पर सेकेंड, 18 सेकेंड में पार कर गया, तो 300 मीटर का दूरी तय किया, जिसमें प्लेटफॉर्म की लंबाई है 200, है ना, गाड़ी 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म, तो ट्रेन की लंबाई कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा, क्योंकि दोनों लंबाई को पार करेगा तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, 100 आपका उत्तर हो गया, कोई समस्या नहीं। चलिए आगे, वह कौन सी छोटी से छोटी संख्या जिसे 980 को गुना करने पर गुणनफल एक पूर्ण वर्ग बन जाए। ध्यान दीजिए, 980 को किससे गुना करें जो पूर्ण वर्ग बन जाए, तो वर्ग संख्या से भागा दीजिए, चार से भागा दिए तो सोलह चार से चौबीस चौके छियानवे और दो चार पंचे बीस, ये हो गया चार पंचे बीस, दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस जो है <clears throat> पाँच दो सात चार ग्यारह, ये हो जाएगा किसका, तीन का दो सौ तैतालीस होता है ना। और जो इसमें आ जाएगा उनचास पंचा कितना होगा, उनचास गुना पाँच, ठीक है। तब देखिए ये हो गया वर्ग संख्या, ये हो गया वर्ग संख्या, ये वर्ग नहीं है तो इसको वर्ग बनाने के लिए किससे गुना करना पड़ेगा, पाँच से, तब ना पाँच स्क्वायर, तो किससे गुना करना पड़ेगा, पाँच से गुना करना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर ए उत्तर आ गया। मतलब उसको तोड़िए, जो वर्ग संख्या है उसको छांट लीजिए, और जो वर्ग नहीं है उसको उसी से गुना करना पड़ेगा, तो वही तो आपका उत्तर हो गया। पूछता किससे गुना करना पड़ेगा, मतलब पाँच से। चलिए आगे, कहता ए किसी काम को चार दिन बी छह दिन दोनों मिलकर, अब इसमें बताइए क्या करें, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई डायरेक्ट, चार गुना छः बटे छः चार दस, यानी चौबीस बाई यानी बारह बटे पाँच, बारह बटे पाँच, इसमें कुछ करना है, जब दो आदमी मिलकर काम करता है तो एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई। अगला आइए, कहता दस संख्या का औसत दस है, बारह संख्या का औसत क्या होगा यदि ऐसी दो संख्या जिन जोड़ी जाए जिनका योग बीस है। अब बताइए, जब दस संख्या का औसत दस है तो जितना औसत होता है उतना कोई संख्या आ जाए चाहे चले जाए, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, नहीं है। तो यानी कहता है दो संख्या जो आया उसका योग बीस है, तो जब दो संख्या आएगा तो दो संख्या अगर दस दस करके आए या जो भी आए, उसका हक है दस दस करके आ सकता है या जा सकता है। अगर सेम टू सेम आए या जाए तो इससे औसत में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो दो संख्या का योग तो बीस होना ही चाहिए। दो संख्या का जो योग है, ये दो संख्या का, इसका योग कितना होना चाहिए, बीस होना चाहिए। और यहाँ पर बीस ही दिया हुआ है, तो बीस ही दिया हुआ है तो औसत में कोई चेंजिंग होगा, नो चेंज, नो चेंज। यानी कहता है उनमें जोड़ी जाए तो बारह संख्या का औसत क्या होगा, जस का तस रहेगा, मतलब दस है तो दस ही रहेगा। अब कहता है यहाँ जैसे चौबीस आ गया दो गो संख्या का योग, तो बीस मेंटेन करता, चार जीरो आता, चार को बारह भाग में बांट देते, कम आता तो जितना कम आता उसको बारह भाग में घटा देते, ठीक है। चलिए अब कहता है इसका मान क्या होगा, डायरेक्टे कर लीजिए, क्या दिक्कत है। इसको यहाँ दीजिएगा तो one minus x plus x, तो एक्स एक्स खत्म, तो ये कितना आ जाएगा वन बटे वन माइनस एक्स, तो ये हट गया वन बटे वन माइनस एक्स, तो यहाँ आ जाएगा वन माइनस एक्स बटे वन आ जाएगा क्या। अब देखिए यहाँ इतना आ गया तो वन वन वन, आ इसमें जोड़िएगा मतलब टू एक्स बटे one plus one minus x बराबर एक, ये एक, तो ये कितना हो गया टू एक्स बराबर टू माइनस एक्स हो गया, ये इधर आएगा यानी एक्स बराबर दो बटे तीन हो गया। एक्स बराबर कितना हो जाएगा दो बटे तीन। फिर से देखिए इसको एक से गुना करेंगे तो वन माइनस एक्स और उसमें एक्स जोड़ेंगे तो एक्स एक्स खत्म, ऊपर वन और नीचे वन माइनस एक्स ही रहेगा, ये उलट जाएगा तो वन माइनस एक्स बटे इतना। अच्छा ऊपर टू एक्स भी है तो टू एक्स लिखे हैं ना, हाँ लिखे हैं, ठीक, ओके। चलिए अगला सवाल आइए। कहता एन को आठ से भाग दिया जाए तो आठ से विभाजित किया जाए तो तीन शेषफल, तो कहता सिक्स एन माइनस वन। आप एन को तो नहीं जानते हैं लेकिन आठ ही को से फिर से भाग देना है, तो जो शेष बचता है उसी को यहाँ पर रख दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब छः गुना तीन माइनस वन में फिर आठ से भाग दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं हुआ। तो छः त्रि अठारह में से एक गया, सत्रह में आठ से भाग देंगे, कितना बचेगा, एक शेष बचेगा, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे सवाल में जो चेंजिंग कहेगा संख्या में करने, आप वही चेंजिंग शेष में कर दीजिए। जैसे संख्या को कहता है छः गुना करके एक घटा के भाग देने पर, तो आप शेष को ही छः गुना करके घटा के भाग दे दीजिए, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि भाजक जो है उसी का आ, मतलब ये फैक्टर है या वही संख्या है, इसी कारण अगर इसका ये फैक्टर नहीं रहता आठ तो उत्तर नहीं हो सकता, यानी बना ही नहीं सकते थे सवाल। वही आठ से के बदले कह दे पाँच से तो सवाल नहीं बनेगा। एक बॉक्स में इतना के अनुपात में भिन्न प्रकार के पुराने सिक्के हैं जिनके मूल्य एक, पाँच और दस है, कुल इतना है तो एक रुपया वाले सिक्के की कुल संख्या। एक रुपया वाला सिक्का का अनुपात कौन है? ये वाला। सात से कटने वाला कै गो ऑप्शन? गलत गलत गलत, सही उत्तर हो जाता। लेकिन हमको बनाना है तो जिसके बारे में पूछा जाए ऊपर लिखिए, मूल्य को नीचे लिखिए। एक रुपया वाला सात गो, एक गुना सात प्लस पाँच रुपया वाला आठ गो, आठ गुना पाँच प्लस छः कितना दस रुपया वाला छः गो, तो छः गुना दस, छः गुना दस, और टोटल रुपया कितना है सात सौ उनचास, बस हो गया। सात बटे साठ, आठ पंचे चालीस, कितना हो गया एक सौ, एक सौ सात, आ गुना सात सौ उनचास, सात बार में सात सौ कितना आ जाएगा उनचास आ जाएगा। उनचास बोले ना, सात से कटने वाला एक ही था, डायरेक्ट टिक लगा देते, एक से अधिक रहता तब बनाते। अगला आइए, एक दुकानदार किसी वस्तु के मूल्य में उनचालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी करके उस अंकित मूल्य के पश्चात उसकी बिक्री पर उनचालीस परसेंट की छूट रखता है तो होने वाले कुल प्रतिशत लाभ अथवा हानि। उनचालीस बढ़ा उनचालीस घटा, प्लस माइनस एक्स परसेंट और माइनस प्लस एक्स परसेंट जब भी मामला रहेगा तो आप जानते हैं क्या होता है, एक्स स्क्वायर बटे हंड्रेड परसेंट लॉस होता है, हमेशा होता है। तो यहाँ जो है उनचालीस स्क्वायर बटे एक सौ, उनचालीस का स्क्वायर होता है पंद्रह सौ इक्कीस, पंद्रह दशमलव दो एक परसेंट क्या होगा, लॉस होगा। पंद्रह दशमलव दो एक परसेंट क्या होगा, लॉस होगा। ऑप्शन नंबर ए हो गया। क्लियर है? चलिए अगला आइए, कहता है हो गया ना ये, हाँ ठीक है। सरल कीजिए, सरल कर दीजिए। ये गुना में है तो काट देते हैं चार, यहाँ पाँच और यहाँ घटा देते हैं। बारह में से दस गया, बारह में से दस गया दो बटे पंद्रह, और यहाँ भागा है उल्टा देते हैं, मतलब छः सौ चौरासी गुना पंद्रह और बटे में दो, दो से चौंतीस और दो, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह तिया पैंतालीस, छः इक्यावन, इक्यावन सौ तीस आपका उत्तर हो गया, ऑप्शन नंबर डी। कुछ नहीं था इसमें। कहता दो संख्या का मौसौ और लौसौ इतना, एक संख्या इतना तो दूसरी संख्या या अन्य संख्या, दूसरी संख्या बराबर क्या हो जाएगा, एलसीएम गुना एचसीएफ बटे पहली संख्या। आप नियम जानते हैं पहली गुना दूसरी बराबर एलसीएम गुना एचसीएफ, तो बस हो गया कितना, बाईस दूना चवालीस है दो से एक सौ चौवन, यानी दूसरी संख्या कितना आएगा, एक सौ चौवन आपका उत्तर हो गया। हाँ फटाफट बनाते चलिए एकदम सवाल को। कहता नल ए और बी टैंक को क्रमशः पाँच बीस में भरते हैं, सी दस घंटा में खाली करता, तीनों नल को एक साथ। कुछ सोचना है इस सब में, ए है बी है सी है, बस लिखिए देखिए, पाँच है बीस है दस है, एलसीएम लीजिए बीस, यही हो गया वर्क। पाँच से चार, बीस से एक और दस से दो, लेकिन ये खाली करता है तो माइनस। अब तीनों मिलकर करेगा काम, तो चार एक पाँच में से दो गया तीन, क्षमता से बीस काम को करने में कितना समय लगेगा, बीस बटे तीन समय लगेगा। बीस बटे तीन समय, ऑप्शन नंबर डी आपका उत्तर हो गया, है ना। ये सब तो आप लोग एकदम तोड़ दिए होइएगा सवाल को सब लोग। कहता कितनी धनराशि पाँच परसेंट साधारण ब्याज की दर पर तीन वर्ष छह महीने का ब्याज इतना होगा। तीन वर्ष छह महीना, तीन वर्ष छह महीना मतलब तीन पूर्णांक एक बटे दो वर्ष, आर से गुना कर देते ऐसा ही आ जाएगा ब्याज। तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच का आधा अढ़ाई, यानी साढ़े सत्रह परसेंट का वैल्यू दिया हुआ है एक सौ चौरासी आठ जीरो, हंड्रेड परसेंट निकालना है तो मूलधन नहीं आ जाएगा। तो एक सौ चौरासी आठ जीरो बटे सत्रह दशमलव पाँच आ गुना एक सौ, चलिए अब क्या करना है, काटना है। ये हटा तो जीरो, पच्चीस सत्तर एक सौ पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, सात से जरूर कटता होगा। सात दूना चौदह, चार सात छः के बयालीस, सात चौके अट्ठाईस, जीरो जीरो, चार चौके सोलह, आ यहाँ चौंसठ चौके दो सौ छप्पन, यानी आठ दो दस सौ छप्पन पर जीरो हो गया। दस सौ छप्पन छः जीरो जीरो, दस सौ छप्पन, अच्छा ये छः दो बार लिखा गया ना, हाँ, जब चौंसठ करिए दिए जीरो जीरो, यही उत्तर आ गया। दस सौ छप्पन जीरो जीरो, ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक, अगला पर आइए। एक क्रिकेट खिलाड़ी ने जिस गेंद फेंकने का औसत इतना रन प्रति विकेट था, एक मैच में बावन रन देकर पांच विकेट गिराए, उसके बाद उसका औसत इतना कम हो गया, तब अंतिम मैच खेलने तक उसके द्वारा लिया गया विकेट की संख्या। ये देखिए गेंदबाजी का औसत क्या होता है, गेंदबाजी का औसत होता है टोटल रन, टोटल रन अब बटे टोटल विकेट, टोटल विकेट। ठीक है, तो अगर आप इसको बेसिक तरीका से बनाइएगा तो टोटल रन मान लेते हैं पहले एक्स विकेट लिया तो पर विकेट रन होता है, तो उसका औसत कितना है 24.85। मान लेते हैं एक्स विकेट लिया तो रन कितना दिया होगा 24.85 एक्स रन दिया होगा। इस पारी में फिर बावन रन दिया है इतना, लेकिन विकेट भी पाँच को बढ़ गया तो एक्स प्लस पाँच विकेट, कुल रन बटे कुल विकेट। अब कहता जीरो दशमलव आठ पाँच घट गया तो इसमें से जीरो दशमलव आठ पाँच घटा दीजिए, चौबीस बच गया। तो x का मान निकालना है, लेकिन आपको x प्लस पाँच का जो वैल्यू आएगा वो उत्तर होगा। ठीक है, लेकिन ऐसे सवाल को आप आसानी से एलिगेशन से बनाइए, ध्यान दीजिए। पहले था चौबीस दशमलव आठ पाँच, अभी है फाइनल है चौबीस, और ये जब आया है तो जीरो दशमलव आठ पाँच घट गया है, तो ये तो यहाँ हो गया। अब जो है ये दूसरा वाला मामला क्या है, बावन रन दे करके पाँच विकेट लिया, तो औसत निकालेंगे रन बटे विकेट, तो बावन बटे क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, घटा दीजिए, भागा दे दीजिए, दस दशमलव चार, बस सवाल बन के रेडी है। चौबीस घटाइएगा तो जीरो दशमलव आठ पाँच आएगा यहाँ, और यहाँ जब घटाइएगा इसमें से दस चौबीस में से तो चौदह दस चौबीस यानी तेरह दशमलव छः आएगा। दशमलव हटाइए, दशमलव हटाइए, एगो जीरो दे दीजिए। सत्रह पचा पचासी, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, पाँच को इससे काटिएगा यानी सोलह अनुपात एक हो गया, सोलह अनुपात एक। अब देखिए हमको इसका विकेट पता है, मतलब इस एक का वैल्यू पता है कितना, पाँच, तो कुल विकेट कहता है तो सोलह एक सत्रह का वैल्यू निकाल देंगे, सत्रह का वैल्यू, तो सत्रह का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक का वैल्यू जब पाँच है तो सत्रह का वैल्यू पचासी हो जाएगा। अंतिम मैच तक कुल कितना विकेट लिया वो दिया ही नहीं है ना, जबकि यहाँ कहता अंतिम मैच खेलने तक उसके द्वारा लिया गया विकेट, तो ये पचासी होगा, वो पहले वाला दे चुका है, ये होगा पहले, पहले था पच्चीस, अस्सी। अभी जब कहेगा अंतिम मैच तक कितना होगा, आ, जब अंतिम मैच खेलने तक उसके द्वारा गिराए गए विकेट की संख्या क्या थी, तो पहले मैच अगर इस मैच को नहीं जोड़ा जाए तब क्या होगा अस्सी, या इस मैच को जोड़ा जाएगा तो पचासी, बस इतना ही सोचना है। ओके, तो यहाँ भी आ जाएगा अस्सी, तो ये हो जाएगा पचासी। क्लियर? चलिए अगला। कहता एक आदमी अपने पैसे का इतना हिस्से खर्च करता है और बाकी बचाता है, यदि वह राशि इतना थी तो उसके कितना बचाया? इतना खर्च करता है तो बचाया कितना? जीरो दशमलव सात पाँच बचाया, टोटल एक रुपया मान ली, या पच्चीस प्रतिशत, तो ये पचहत्तर प्रतिशत, बस कुछ नहीं करना, गुना कर देना, सोलह पंच अस्सी, सोलह सत एक सौ बारह, आठ एक सौ बीस, और एक ये कै गो जीरो है, तीन गो जीरो ऊपर से है, तीन गो जीरो, तो दो गो दशमलव, तो ये हट गया, ये हट गया तो कितना बचा, बारह हजार रुपया बचत करता है, बारह हजार। ऑप्शन नंबर डी। ये सेट आपका सेट नंबर सत्रह इंड हो गया। पच्चीस पैसा खर्च किया, पचहत्तर पैसा बचाया, बस और कुछ नहीं करना था सवाल में। ओके, चलिए फिर मिलते हैं आपको सेट नंबर अठारह के साथ। ओके, एक बार फिर से रिवीजन कर लीजिएगा लास्ट में, है ना। हाँ, कुछ सवाल सब बहुत अच्छा सब था। चलिए मिलते हैं, ओके बाय बाय।